पब्लिक टीवी आपकी आवाद देखे अमरानमसुजी जो टिका टिपनी कहर रहे हैं राम जनम भूमी के बारे में या जो मंदिर बना है उसके बारे में मुझे लगता है ना तो उसको उसका कोई उसकी कोई हैसियत है अना उन्हें करना चाहिए जिस तरह से इसका भाईशकार किया है और जो इन्विटेशन जो उनको मिला था उनके सीनर लीडर सुनिया गांदी जी या खड़गे जी को जिस तरह से उन्हें नाकार दिया है मेरे खाल से उसके बारे में टिका टिपनी करनी चाहिए कि क्या उनकी आस्था नहीं है राम में क्या वो राम के वंशस नहीं है अगर है तो इस तरह से क्यों ना का रहा है आज देश की जनता पूछ रही है और कहीं न कहीं देश की जनता को जिनकी आस्था राम में है राम नहीं पूछना चाहिए अपने सीनर लीडर से और खास के जो उनके जो प्रेसिडेंट नैस्ट प्रेसिडेंट या फिर उनकी पाठी जिस पार्टी के जिसके वो गिलाम है जो पहली परिवार है उनके मुख्याओं से पूछना चाहिए कि आखिर किन कारणों से उनको जो इंविटेशन विला था उसको नाकार दिया सब्सक्राइब करने की बात है और बीजेपी का पूरा प्रोगेंडर रहे कि यह बार बार यहीं सवाल हमें हम से प्यूचना हमें टार्गेट किया जा रहा है देकि यह तो डैमेज कंट्रोल करने की बात है हकिकत वो भी जानते हैं कि उन्होंने अपमान किया है जिनकी आस्था राम मंदिर में है उनका अपमान करने कोई कसर नहीं छोड़ा है ऐसे में वो डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन जब वो निमंतरन वाप कर रहे थे तब ही कि लोगों की साथ उनके पार्टी के लोग में उनके पार्टी के लोग की भी ट तो आस्था है में तरस्ता है उनके आस्था वह कहीं नहों ठेशाने का काम सुनिया गांधी जेने मिलुक्र बłyroe के बहुत सारे लोगों के साथ जो सी fajar लीडर्स बहुत सारे कॉंग्रेस के के लीडरों ने किया है और इसका जवाब जो है जनता ही अकले शहाब कह रहे है कि स्वाम विवे का नम के जो शुक्षा है उससे जाए बीजित बटक गई है और कही ना कहीं बाटने की नीटी पर चल रहा है उनसे तो यह कहिए कि एम अपने लिए अपने परिवार वालों के लिए सिर्फ यह इस्तमाल करते हैं समाज को बाटते हैं समाज में कहीं न कहीं लोगों को गुम्राह करते हैं अब समाज भी समझ चुका है कि एक ऐसी सरकार है जो जनता के हित में प्रदेश के हित में और देश के हित में काम करती है और एक ऐसी सरकार है रही है तुरान पहले जो सिर्फ परिवार हिद में काम करते हैं जंता समझ चुकिए इसका सबक इनको मिल रहा है सब्सक्राइब की तरफ से एक बयान आया है कॉंग्रेस की नेता है वो अपनी पार्टी के लाफ पड़ो रहा है कि जिस तरह से निमंत्रण बापस करा है यह कही नके गलती है अपनी भून लेनी चाहिए आख के सिर्फ कि हमने कहां पहले भी जो भी राम में आस्था रखता हो राम भक्त हो राम मंदिर में इसके आस्था हो तो उसे कहने कहीं दर्ध होगा ठेस होगा और खास कि अगर उस पार्टी का हो जिसके मुखिया और इसके प्रेजिडेंट और जिस परिवार के जो लोग उनके पार्टी के गुलाम होते हैं उन्हों एक इससास होते हुगा कि छुट के इसारीय का आठी लिगार्ब keyboard और मुझे लगता है उनका दर्द सब्सक्राइब करें देखिए आस्था की बात है कॉंग्रेस के जिस तरह से राम भक्तों के साथ या जो रास्था रखने वालों के साथ और उनके उनके दिल को जिस तरह से तोड़ा है तो जाहिरे उसका असर कहीं न कहीं है आग्यामी सभी अलेक्शन में पड़ेगा सिर्ट और 2024 फ्वह बात में लोग तो इस बात को भूलेंगे नहीं कि उनके अफमान किया है और कहए न कहें लोगों के आस्था कि अफमान किया है उसके साथ खेलवार कि उसका सबक तो अभी भी सीख रहे हैं आग्या और सीकने का आपका मिलेकर पब्लिक टीवी आपकी अबाद